नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई वस्तु 25% के लाभ पर बेची जाती है, यदि बिक्री मूल्य यानी सेलिंग प्राइस दोगुना कर दिया जाए तो लाभ कितना होगा। देखिए 25% का फ्रैक्शन निकालिए, 25% का फ्रैक्शन क्या होता है, पच्चीस बटे सौ यानी एक बटा चार। ठीक है, अब 25% क्या है, लाभ है, तो नीचे क्या रहेगा, कॉस्ट प्राइस, और ऊपर क्या रहेगा, profit. ठीक है, तो यहाँ से सेलिंग प्राइस कितना आया, सेलिंग प्राइस आ गया चार और एक पाँच यूनिट। ये था old selling price. New selling price देखिए कितना है, न्यू सेलिंग प्राइस क्या बोला है, यदि बिक्री मूल्य दोगुना कर दिया जाए, बिक्री मूल्य पाँच यूनिट से अब डबल कर दो यानी टेन यूनिट, टेन यूनिट कर दिया तो पूछा है लाभ कितना होगा। लाभ क्या होता है, profit जो होता है यानी लाभ, वो होता है selling price minus cost price. ठीक है, तो सेलिंग प्राइस कितना है, टेन यूनिट। ठीक है, और कॉस्ट प्राइस कितना है, फोर यूनिट। ठीक है, तो दोनों का डिफरेंस आ गया सिक्स यूनिट। तो सिक्स यूनिट का हमें क्या हुआ, profit. अब हमें profit जो है वो परसेंटेज में निकालना है। इसका फॉर्मूला होता है profit के डिवाइड में क्या रहेगा, कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस कितना है, चार यूनिट गुना सौ, दो से कैंसिल कर दीजिए तीन, फिर दो से पचास, तो पचास दिए डेढ़ सौ, तो डेढ़ सौ प्रतिशत का क्या हुआ, उसे लाभ हुआ। तो ऑप्शन जो बी है वो सही आंसर है।